हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है Social Networking. आप लोगों ने Social Networking वेबसाइट्स के बारे में काफ़ी कुछ सुना होगा या आप लोगों ने इसको कई बार यूज़ भी किया होगा या करते होंगे अभी भी आप। Social Networking होती क्या है उसके बारे में अब इस टॉपिक में हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। Social Networking एक ऐसी वेबसाइट होती है, Social Networking की कई सारी वेबसाइट्स हो सकती हैं। एक ऐसी वेबसाइट होती है जहाँ पे यूज़र्स को, जो उस वेबसाइट को यूज़ कर रहे हैं, उनको अलाउ किया जाता है कि यूज़र्स अपना प्रोफाइल बना सकें, अपने बारे में वहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर कर सकें, अपनी पिक्स वगैरह डाल सकें और दूसरे जो यूज़र्स हैं जिन्होंने अपना प्रोफाइल वहाँ पे बना के रखा हुआ है उनके साथ इंटरेक्ट कर सकें, आपस में वो बातचीत कर सकें, चाहे वो चैटिंग के थ्रू करें, चाहे वीडियो कॉल के थ्रू करें, चाहे फ़ोटो शेयर करके करें, किसी भी तरीके से कर सकते हैं। तो Social Networking एक ऐसी वेबसाइट होती है जहाँ पे यूज़र्स अपना प्रोफाइल बना के एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करते हैं। Social Networking की जो ऑनलाइन वेब वेबसाइट्स होती हैं उनके अंदर आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने कोलीग्स के साथ, अपने कस्टमर्स या फिर क्लाइंट्स के साथ इंटरेक्शन कर सकते हैं। ये कुछ कॉमन चीज़ें हैं जिनके लिए हम ऑनलाइन Social Networking वेबसाइट्स को यूज़ करते हैं ताकि हम अपने फ्रेंड्स, फैमिली वगैरह के साथ कनेक्शन में रह सकें, उनके साथ हमारा कनेक्शन बना रहे। ऑनलाइन जो Social Networking वेबसाइट्स होती हैं वो अलग-अलग यूज़र्स को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करने की जगह तो प्रोवाइड करते ही हैं, उसके साथ साथ वो ज़रूरी नहीं है कि जो यूज़र्स उस Social Networking के साथ आपस में कनेक्ट हो रहे हैं वो एक ही प्लेस के हों। वो किसी दूसरी कंट्री में बैठा हुआ पर्सन भी आपके साथ कनेक्शन बना सकता है अगर बनाना चाहता है तो। तो Social Networking एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे अलग-अलग जगह के यूज़र्स मिलके आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्शन बना सकते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ सकते हैं। Social Networking की अगर हम बात करें, अगर हम ऑनलाइन की Social Networking की बात को छोड़ के एक जो जनरल Social Networking होती है, जैसे सपोज़ करो आप अपने गांव में, अपने शहर में लोगों से मिलते हो, इकट्ठे होते हो, उनसे बात करते हो, तो उसको भी Social Networking ही बोला जाता है। लेकिन वहाँ पे आप इंटरनेट का यूज़ करके नहीं Social Networking कर रहे हैं, बल्कि आप पर्सन्स को आपस में मिल के एक साथ एक जगह पे बैठ के खड़े होके बात कर रहे हो, उसको भी Social Networking ही बोला जाता है। लेकिन जो हमारा ये टॉपिक है ये है ऑनलाइन Social Networking का, कि जहाँ पे हम किसी वेबसाइट का यूज़ करके, किसी इंटरनेट का यूज़ करके दूसरे यूज़र्स के साथ अपनी नेटवर्किंग को बनाते हैं, उनके साथ अपनी इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं।
Social Networking जो वेबसाइट्स होती हैं उनको हम सोशल साइट भी बोल सकते हैं, सोशल वेबसाइट बोल सकते हो आप, Social Networking साइट बोल सकते हो। तो ये अलग अलग नाम हो सकते हैं इसके जो हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप Social Networking पे क्या क्या कर सकते हैं, आप अपने आइडियाज़ को शेयर कर सकते हैं। कोई आपको दिमाग में आइडिया आया है, कोई इन्फॉर्मेशन है आपके पास, उसको आप दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। अपनी फ़ोटोज़ वहाँ पे डाल सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, किसी की डाली हुई फ़ोटोज़ को देख सकते हैं, अपने वीडियोज़ डाल सकते हैं। उसके बाद आप अलग अलग पोस्ट आप वहाँ पे डाल सकते हो कुछ लिख के, या फिर आप किसी दूसरे पर्सन यूज़र्स को इन्फॉर्म कर सकते हो किसी चीज़ के बारे में, तो वो चीज़ें भी आप Social Networking के ऊपर कर सकते हो। तो ये कुछ जनरल चीज़ें हैं जो हम Social Networking वेबसाइट्स के ऊपर करते हैं। उसके बाद जो यूज़र्स होते हैं, बाकी जो यूज़र्स होते हैं, जो आपने वहाँ पे पोस्ट डाली हुई है या फ़ोटो डाली हुई है, वो आपकी पोस्ट के ऊपर या आपकी फ़ोटो फ़ोटोज़ के ऊपर कमेंट्स कर सकते हैं, उनके ऊपर मैसेजेस आपको कर सकते हैं, फिर आप उनका रिप्लाई भी दे सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आपने Social Networking की वेबसाइट पे देखो तो वहाँ पे आप सिक्योरिटी भी अप्लाई कर सकते हैं अपने प्रोफाइल के ऊपर। सिक्योरिटी कैसे? जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने कुछ वहाँ पे अपनी फ़ोटोज़ डाली हुई हैं Social Networking वेबसाइट के ऊपर, आप चाहते हो कि उसको कोई दूसरे पर्सन ना देख पाए, सिर्फ आपके अपने पर्सनल यूज़ के लिए वहाँ पे आपने डाली हैं या उसको वहाँ पे आप स्टोर करके रखना चाहते हो, तो आप उसके ऊपर सिक्योरिटी लगा सकते हो कि कोई भी दूसरे यूज़र्स आपकी फ़ोटोज़ को ना देख पाए। या फिर आप ये उस पर सिक्योरिटी लगा सकते हो कि आपके जो फ्रेंड्स हैं, आपकी लिस्ट में जो हैं पर्सनस, सिर्फ वही आपकी फ़ोटोज़ वगैरह को देख सकें। आगे कोई जो अननोन है आपके लिए, अभी Social Networking वेबसाइट के ऊपर आपके साथ नहीं जुड़ा हुआ है, वो आपकी पिक्स वगैरह को या कमेंट्स को या फ़ोटोज़ को या फिर आपने जो वहाँ पे पोस्ट डाली हुई है उनको ना देख सके, तो वो चीज़ भी वहाँ पे सिक्योरिटी अप्लाई की जा सकती है। उसके बाद अगर हम एज एग्जांपल्स देखें, आपको कई सारी वेबसाइट्स का पता भी होगा, जैसे कि फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, स्नैपचैट है, लिंक्ड इन है और उसके बाद पिंटरेस्ट है। इसके अलावा और भी कई सारी वेबसाइट्स या एप्लीकेशंस हो सकती हैं जिनके ऊपर हम एक दूसरे के साथ कनेक्शन बना सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल व्हाट्सएप भी आप एक Social Networking एप्लीकेशन उसको कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी हम एक दूसरे पर्सनस के साथ इंटरेक्शन करते हैं, अपने कमेंट्स लिख सकते हैं, उसके बाद फ़ोटो शेयर कर सकते हैं, आप उसमें ग्रुप्स बना सकते हैं, ग्रुप्स में आप कई सारे यूज़र्स को ऐड कर सकते हैं। ये जब जब भी हम किसी वेबसाइट के ऊपर ऐसे चीज़ें करते हैं तो उसको हम Social Networking वेबसाइट बोलते हैं। तो ये हो गई introduction social network networking websites की। अभी हम डिस्कस करते हैं इसकी एडवांटेजेस। पहला एडवांटेज है कन्वीनियंस। आप Social Networking वेबसाइट्स को कभी भी किसी भी टाइम अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं, दिन में रात में। ये नहीं है कि आपको Social Networking करने के लिए कोई पर्टिकुलर टाइम डिसाइड करना पड़ेगा, आप अपनी सहूलत के हिसाब से कभी भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपने Social Networking का यूज़ कर रहे हो तो आप उसके ऊपर अपने आइडियाज़ को शेयर कर सकते हो, पिक्चर्स को शेयर कर सकते हो और उसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें हो सकती हैं जो आप वहाँ पे शेयर कर सकते हो किसी दूसरे यूज़र्स के साथ। आपको खुद उसके पास जाने की ज़रूरत नहीं है, वहीं Social Networking के ऊपर आप डालो, फिर दूसरे यूज़र जो भी आपके साथ कनेक्टेड हैं वो उस चीज़ को देख सकते हैं, उसके ऊपर कमेंट्स कर कर सकते हैं। उसके बाद अगला अगला अगर हम एडवांटेज की बात करें तो जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए थोड़ा सा हेल्पफुल हो सकता है। कैसे जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने टीचर्स के साथ या अपने जो उनके साथ दूसरे स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कनेक्शन बना के अप, आपस में अपनी स्टडीज़ को शेयर कर सकते हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन को इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो ये भी एक एडवांटेज Social Networking के ऊपर स्टूडेंट्स को मिल सकती है। उसके बाद अगर हम अगला देखें तो वो है it's free. ज़्यादातर लगभग अगर हम देखें तो Social Networking वेबसाइट्स हैं वो फ्री होती हैं, आपको कोई वहाँ पे पैसों का पेमेंट नहीं करना पड़ता है। अगर उनको आपने यूज़ करना है तो वो फ्रीली आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम एडवांटेज की बात करें तो वो Social Networking जो वेबसाइट्स होती हैं वो कई सारी कंपनीज उसको एज ए टूल भी यूज़ करती हैं। किस लिए? ताकि वो अपने बिजनेस को, अपने प्रोडक्ट्स को वहाँ पे इंट्रोड्यूस कर सकें या प्रमोशन कर सकें उन चीज़ों का और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उस चीज़ को देख सकें। तो ये एज ए कंपनी भी उसको Social Networking को यूज़ कर सकती है। जैसे कि आपने एक दूसरे टॉपिक में भी पढ़ा था कि हम प्रमोशन के लिए भी Social Networking को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम अगली एडवांटेज की बात करें तो वर्ल्ड वाइड कनेक्टिविटी होती है इसकी। वर्ल्ड वाइड का मतलब Social Networking वेबसाइट है। अब जब वेबसाइट बन गई है तो इंटरनेट के ऊपर है, इंटरनेट कोई भी यूज़र जो यूज़ कर रहा है वो उस वेबसाइट को भी यूज़ कर सकता है। तो वर्ल्ड वाइड कनेक्टिविटी उसकी हो जाती है Social Networking की। ज़रूरी नहीं है आपने सिर्फ अपनी कंट्री के ही यूज़र्स के साथ अपना Social Networking करनी है, आप किसी दूसरी कंट्री के यूज़र्स के साथ भी Social Networking कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम अगली एडवांटेज की बात करें तो Social Networking हेल्प कर सकती है कई सारे पीपल को किसमें, नई जॉब्स को फाइंड करने में। कई बार आप देखते हो कि हमें पता नहीं चलता है कि कोई नई वैकेंसीज निकली हैं या किसी को ज़रूरत है जॉब की तो उसको पता नहीं चलता इतना। अगर कोई नई वैकेंसी आती है या कोई नई जॉब्स आती हैं तो उसको Social Networking के ऊपर जल्दी से जल्दी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। कोई यूज़र पोस्ट कर देगा वहाँ पे Social Networking वेबसाइट के ऊपर कि ये जॉब्स निकली हुई हैं, ये वैकेंसीज हैं, ये उनकी रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ से दूसरे यूज़र उसको आसानी से कैप्चर कर सकते हैं और उसके ऊपर आके जो काम करना उन्होंने वो कर सकते हैं। तो Social Networking इज़ किसी पीपल को हेल्प कर सकती हैं ताकि वो जॉब्स को फाइंड कर सकें। ये होगी कुछ एडवांटेजेस। अब हम जाते हैं इसकी dis-advantages के ऊपर।
पहली जो मेन डिसएडवांटेज है Social Networking वेबसाइट्स की वो है risk of identity theft and fraud. कई सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं, आपने न्यूज़ में भी कई बार सुना होगा, जैसे फेसबुक है, हम अपना वहाँ पे प्रोफाइल बनाते हैं फेसबुक के ऊपर या किसी और Social Networking वेबसाइट के ऊपर, तो वहाँ से हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो चुरा के किसी कोई और हैकर्स यूज़ भी कर सकते हैं उसको अपने पर्सनल यूज़ के लिए। तो हमें कोई भी ऐसी अपनी ज़्यादा जो हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ पे नहीं डालनी चाहिए, जैसे बैंकिंग की रिलेटेड या फिर कोई ऐसी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो हम किसी और के साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं, तो वो इन्फॉर्मेशन हमें वहाँ पे नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि इसमें आइडेंटिटी थेफ्ट की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है, बहुत ज़्यादा रिस्क यहाँ पे रहता है। उसके बाद वेस्टेज ऑफ टाइम है। अगर आप बहुत ज़्यादा Social Networking को यूज़ करना शुरू कर दोगे विदाउट एनी वर्क, तो वो टाइम को बहुत ज़्यादा वेस्ट हो सकता है आपका। उसके बाद अगर हम अगली डिसएडवांटेज के ऊपर जाएँ तो कई सारे पीपल जो हैं, कई सारे जो लोग हैं वो Social Networking वेबसाइट्स के ऊपर अपना प्रोफाइल बना लेते हैं, लेकिन वो प्रोफाइल में जो इन्फॉर्मेशन वो देते हैं वो एक्चुअल इन्फॉर्मेशन नहीं होती है उनकी। वो किसी दूसरे के नाम से अपना प्रोफाइल बना लेंगे या फिर वहाँ पे गलत इन्फॉर्मेशन अपना पोस्ट कर देंगे जो उन, उन उनके रिलेटेड ना हो। तो ऐसा हमें एक्चुअल में पता नहीं चलता है कि कौन दूसरी तरफ पर्सन है जिसके साथ हम बात कर रहे हैं। जैसे आप आपने किसी दूसरे यूज़र के साथ कनेक्शन बनाया, एक्चुअल में क्या वो यूज़र वही है जिसके साथ आप बात कर रहे हो कि नहीं, तो ये आपको आइडिया नहीं होता है जब तक आपको एक्चुअल में पता नहीं है कि वो पर्सन कौन है। तो Social Networking के ऊपर ये हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है कि एक्चुअल जो उसकी आइडेंटिटी है दूसरे पर्सन की, दूसरे यूज़र की, वो हमें पता नहीं चलती है। अगर हम अगली डिसएडवांटेज की बात करें तो वो होती है कि स्टूडेंट्स अगर Social Networking के ऊपर बहुत सारा टाइम वेस्ट करना शुरू कर देंगे तो उनकी जो एकेडमिक परफॉर्मेंस है वो डाउन होना शुरू हो जाएगी। अगर आप टाइम वेस्ट करते रहोगे, पढ़ाई के लिए टाइम नहीं दोगे, तो फिर आपकी एकेडमिक परफॉर्मेंस डाउन हो सकती है। उसके बाद अगर हम अगली डिसएडवांटेज की बात करें तो आप Social Networking वेबसाइट को विदाउट इंटरनेट कनेक्शन यूज़ नहीं कर सकते। ये तो अंडरस्टूड ही है कि विदाउट इंटरनेट कनेक्शन कोई भी आप ऑनलाइन सर्विस को यूज़ नहीं कर सकते। तो ये एक छोटा सा टॉपिक था Social Networking के बारे में। अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.